हेलो एब्रिवान आई एम सोनम वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल अपना भी देले आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे क्लाश 10 हिंदी का बिलकुल वायरल माडल पेपर ऐसा ही आएगा आपके 2030 बोर्ड एक्जाम में पेपर ठीक है क्योंकि ये जो पेप का सभी आंसर को बताएंगे ठीक है किस तरह से आपको आंसर लिखना ये भी बताएंगे और पूरे आंसर के साथ हम आपको इस पेपर को बताएंगे तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और सेयर करना का होगा ठीक है और इसमें आपको समय तीन घंटे 15 मिनट का मिलेगा जिसमें आपको 15 मिनट का जो समय है यह पूरे प्रस्म पत्र पढ़ने के लिए निजधारित है ठीक है आप लोग ज़रूर 15 मिनट इस पूरे प्रस्म पत्र को पढ़िएगा तो यहां पर देखे जो पहला क्वेशन आएगा तो सबसे पहला क्वेशन दिया हुए निमलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए यहां पर दिखे चार आपसन दिये हुए पहला है मित्रता अचाराम चंदर सुकल का प्रसिध नाटक है बिल्कुल गलत ठीक है इसके बाद दीब दान है वो डाक्टर राम कुमार का ठीक है एकांग की है इसके बाद दीब कि लेकित दूसरा क्間 लेकित कथलों में से कौई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए तो यहां पर कई दिया हुए जैसे जूटा सच के लेखक राम दिलाज सरमा है तो यह भी गलत है अवारा मसीह एक उपन्यास एक जीवनी है नेष्ट है महादेवी वर्मा एक उपन्यास कार लेखका यह भी गलत है इसके बाद चोथा दिया हुआ है घह यानि की हंस पत्रिका के समपादक तो यहां पर उसने कहा था कहानी बिधा की रचना है नेष्थ चूथा त्याग पत्र के लेखक का नाम है तो वह जेनेंदर कुमार है पहला आपसल राइच है नेष्थ पांचवा नई कविता का प्रवर्तक माना जाता है तो वो सचीदानंद हीरानंद वातस्यायन अग्ये जी को माना जाता है नेश्ठ छठवा निजभासा उन्नती एह सब उन्नती को मून उप्ति के लेखक कौन है यानि इसमें इसके लेखक कौन है तो वो भारतेंदू हरिश् सात्वा क्वेश्चन है कौन सी रचना कभीवर पंथ की नहीं है तो यहाँ पे देखिए युगवारी जोहाई ये भी पंथ जी की है यानि सुमित्रा नंदन पंथ जिनका नाम है और उसके बाद लोकायतन भी है लेकिन ये सुनहरे सेवा जोहाई ये इनका नहीं है तो यहाँ पे आपसंगर इसके बाद नेष्ट है कला और बुढ़ा चांद के रचना कार है तो कला और बुढ़ा चांद जो है इनके रचना कार सुमित्रा नंदन पंथ है ठीक है आपसंगर नेष्ट है करूर रस का स्थाई भाव है तो करूड रस होता है उसका इस्थाई भाव क्या होता है सोक होता है ठीक है अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप लोग हमारे चैनल से बहुत ही सरल तरीके से हमने इसको करूड रस और सभी रसों को बताया हुआ है और कई एक्जामपल के साथ आप लोग जल्दी से दे पे दो और चर्चा की आबिरतु ही इसलिए यह अनुप्रास अलंकार है ठीक है और भी यह उत्परच्छा उप्मा अलंकार भी हो सकता है लेकिन सबसे इंपोर्टंट यानि इस में दिख रहा है वह अनुप्रास अलंकार है ठीक आप पूछ देता कि पहले और तीसरे चरण में तब आप लोग 11-11 मात्राइं मारते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पे पूछ रखता है दूसरे और चोथे तो यहाँ पे तेरा तेरा थे इसके बाद नेश्ट कोश्चन देखते हैं नेश्ट कोश्चन है बरहां सबतर्सी में कौन सा सम समास है तो यहाँ पर देखे सतर्सी जो है इसमें दीगू समास है आपसन सम आपसन पहला राइठ है नेश्ट है जेट का तरसं जो में जोता है इसका तरसं जो में आपकर il को राइवाचि अद pace क्रोध जो हता यानि घुश्या करना इसको प्रयाई वाची क्या होगा कुपीत होगा ठीक है यानि आ प्रियाई वाची है तो इंड्र का प्रियाई वाची आप्षराइट झाप Emam इत्याद में कौन सी संधी है तो इत्याद ही जो है इसमें यार संधी है ठीक है आप लोग तयार कर लिजिए हमारे थोड़ा गला में अवाज में प्रॉब्लम है इसके लिए सौरी इसके बाद नेश्ट है यहाँ पे नदाम में किस बिभक्तियों वचन का रूप है ठीक है त पठ्थू सब्द किस लकार पुरुषयं का रूप है तो यहाँ पर देखें पर पठ्थू है तो वह किस लकार पुरुष qualche का है तो यहाँ पर लोद लकार प्रथं पुरुष एक व sowचन है तो इसके बाद नेश्ट है यहाँ पर 20 कोश्चन अहसम हस धातु के किस लकार का तो यहां पर देखे आपको यानि की अब जो आपके बोर्ड एक्जाम होंगे हिंदी उसमें निव पैटन के अनुसार यहां पर जो आपके एक्जाम में आते थे सब्ध रूप धात रूप ठीक है और यहां पर जो संधी वगेरा आते थे सब प्रयायव अच्छी जो है सब य हात रूप को याद कीजिए तभी आप लोग इस तरह से बहुविकल्पी क्वेश्चन को कर पाऊगे ठीक है इसलिए आपको पहले की तरह उसे याद करना है भले ही आपके एक्जाम बहुविकल्पी क्वेश्चन में 20 नंबर के हो गए यह सब लेकिन आपको याद करने ही यहाँ पर पहला आगया फिर से क्वेश्चन निमलिखित गद्यांस पर अधारी तीन प्रसनों का उत्तर दीजिए यानि कि गद्यांस इसमें दो गद्यांस दिये हुए उसमें तीन क्वेश्चन दिये हुए उसका अंसर आपको लिखना है तो यहाँ पर आपके एक्जाम म है सबसे पहले क्योंकि इस तो यहां पर देखिए इसमें तीन क्वेश्चन पहला में दिया हुआ है ठीक है और यहां पर कोख दोठो है तो इसमें भी तीन क्वेश्चन दिये हुए तो दोनों में आप सभी को सबसे पहले यानि संदर्व याद रहेगा तभी आप लोग पहले question को कर पाओगे संदर्व के लिए आपको क्या करना होगा यानि कि जितने भी आपके हिंदी के चेप्टर है सभी के पाठ के नाम और लेखक के नाम को याद करना पड़ेगा ठीक है तभी आप लोग इसको पहचान कर लिख पाओगे तो यहाँ पे दिखें यहाँ पे दिया हुआ है यह एक नैतिक और अध्यात्मिक स्रोथ है जो अत्यंट काल से ठीक है प्रतेच्छ रूप से संपुर देश में बहता रहा है और यहां से यानि कि यहां से लेकर के इसमें ठीक है गया है यहां तक दिया हुआ है तो इसमें आपको इसको कैसे पहचाना होगा तो यहां पे आपको इसके लिए पूरे चेप्टर को पढ़ना होगा ठीक है पूरे पैराग्राप जितने भी आपके चेप्टर है उसको पढ़ना होगा तभी आप लोग जहां से भी ला यहां पर आपको यहीं लिखना होता है गर्ध्यांस में प्रस्तूत गर्ध्यांस हमारी पाथ है पुस्तक हिंदी के गर्धिखन्ड से संकलित भारती संस्क्रीती नामक पाथ tidyya गया है इस पाथ के रचैता यह लेखक डाक्टर राजेंदर परसाद जी है ठीक है बस इतना ही तो लिखना है आपको हमने कई बार बताया है संदर्व लिखने की ट्रीक आप लोग अगर नहीं देखे हो तो जल्दी से देख लिए हिंदी के प्लेलिस्ट में ठीक है या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम प्लाइन दिये हुए सिर्फ उसी का ब्याख्या आपको करना है ठीक है तो आप लोग इसमें क्या किसे कि आप लोग थोड़ा बहुत इस लेखक के बारे में जो यह लिखे हुए उसके बारे में लिखिये बाकी यहां पर रिखंकी तंस है उसी को थोड़ा और अपने बसłem यहीं होता है रिखंकी तंस की ब्याक है नेश्ठ है लेकण ने ड्लतहker द् compelling ने गद्यांस में क्या संदेश देना चाहा है तो इसी पररागराफ में मिलत टीक है जैसे लेकटव ने गद्हांस में क्या संदेश देना चाहते हैं वह अम्रत्तु सत्त और अहिंसा का है ठीक है जो केवल इसी देश के लिए नहीं आज मानो मात्र के जीवन के लिए अत्यंत आउस्थे खो गया है यहां तक आप लोग इसके आंसर में लिख दिजेगा बिल्कुल राइट है आपको छे नंबर पूरे के पूरा मिलेगा यह मेर संसा करें पर जिससे हम इसने न कर सके ठीक है यानि यह जो है पहला मित्र ही दे दिया यानि यह मित्रता चेप्टर से है ठीक है जिसके लेकक अच्छा रामचंद्र सुक्ल है तो आप लोग इसको तयार कर लेजिए रिखांकी तंसकी ब्याख्या में वही करना है जो उपर ह दिसरा क्वेशन इसका अंशर आपको इसी में मिलेगा ठीक है जैसे हमारे और हमारे मित्र कें इसकी सहानबूती होनी चाहिए हई यहां पर देखिए हमारे और हमारे मित्र के भी सच्छी सहानबूती होनी चाहिए तो यहां पर इतना इसका अंसर आपको लिग देना है ठीक है बस यहीं करना है इस वाद देखिए नेश्ट है दूसरा कोईशन देखिए इस पेपर को हम बता रहें आपको समय जरूर लगेग यानि वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन जो इसमें हम आपको नालेज दे रहें न वो आपको कहीं पर भी कोई नहीं बताएगा इसलिए आप लोग देखिए इसको बहुत ही ध्यान से समझे और वीडियो को बिना इसकीप किये देखिए ठीक है तो यहां पर देखिए दूस यहां यहां तक दिया हुआ है यानि ढौरी तक यह आपको इसको पहचाना है तो यह की सी की का यही तो यहां के देखिए आपको दोनों में से किसी एक को करना है दूसरा दिया हुआ है मेरी भाव बाधा हरो ठीक है यानि इस तरह से दिया हुआ है होई तक ये जो है ये बिहारी लाल जी का है यानि बिहारी लाल जी के भक्ती से लिया गया है ठीक है तो आप लोग इसको तयार कर लिजे इसमें तीस घरश्ट आगेयाierte इसरा vit чं अ आपके पेपर में आने वाला तो यहां पर दीए गयास संस्कीत में किसी एक संदर्भव ससहित यंदी में अणुबाध करना है आपको ठीक है संदर्भ एदो नंबर और यहां पर तीन नंबर अनुबाध करें या नि पांच नंबर टोटल आपको मिलेंगे यहां पर दिखें इसमें दो दिया गया किसी एक को करना सिर्फ आपको तो यहां पर एसा नगरी भारती संस्कृत यानि यह जो है यह किस चेप्टर का पराग्राफ है तो यह वारारसी जो है आपके संस्कृत खंड में हिंदी के तो वही वारार्षी चेप्टर से है तो आप लोग इसका संदर्व और अनबाद कर लिजिए नेश्ठ है एसा कर्म भीराणा ठीक है तो यह जो है यह आप सभी के यानि भारती संस्कृति चेप्टर से इसको भी आप लोग तयार कर लिजिए चोथा है दिय सर्वे भाउन्तु सुख्णम सर्वे संतु निरामया सर्वे भदान पश्चति माक शिद्ध भाग भाउन ठीक है और दूसरा यहाँ पर दिया हूँ पहला और दूसरा में से आपको कोई एक को करना है जिसका आपको क्या करना संदर्व और इसका अनुबाद लिख यह आप लोग अपने टीचर से कंफर्म किसे कि आपको कौन से खंड काभे पढ़ने हैं यह आप लोग अपना जिला बता देंगे तो हम आपको कमेंट में बता देंगे कि आपको कौन सा पढ़ना है और उसी साब से आप लोग याद कर लीजी इसमें देखिए मुक्ति दूत तुमूल है इसके बाद यहां पे चंद्र सेखर आजाद याई मात भूमी है इसके बाद यहां पे कर्ड है ठीक है यानि कई दिए हुए है यह जिला वाइज होता है आपके जिला में जो पढ़ा है आप यहीं सिर्फियात कीजिए नेश्ठ चठवा उनकों दिये गए लेखकों में से किसी एक का जीवन पर्चे लिखते हुए उनकी एक प्रमुख्य रचना का उल्ले कीजिए, तो ये कितने नंबर का है, पांच नंबर, तीन नंबर आपको जीवन पर्चे पर और यहाँ पे दो नंबर आपको इसके रचना पर मिलेगा, ठीक है, ती चैनल पे जितने भी यहाँ पे दिये हुए हैं लेखक, ठीक है, सभी के बहुत यह तरीके से हमने जिसे टौपर स्टूडेंट लिखते हैं, उस तरह से लिक करके ट्रिक से आपको बताय हुए, अगर आप लोग नहीं देखे हो, तो हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बने हुए क्लाश 10 हिंदी के जीवन पर्चे इंपोर्टेंट, वहां से आप लोग देख लिए जल्दी से, ठीक है, सभी जीवन पर्चे हमारे चैनल के अप्लोड है, खो दिया हुए है, कभियों में से किसी एक का जीवन पर्चे देते हुए, उनकी एक प्रमो खिरचना का उलेक कीज जो कि हमारे चैनल पर बहुत एच्छी तरीके से बताया गया है, आप लोग जल्दी से उसको जाकर देख लीजिए, और इसके बार नेश्ट है, इसमें सात्वा क्वेश्चन है, ठीक है, अपनी पाठे पुस्तक में से कंठस्त कोई एक इसलोग लिखी जो इस प्रस्नों प वारारसी, किमर्थ, परसिधा, अलचेंद्रक, आसी, ठीक है, नागरिक, किमर्थ, लजीत, अभवत, चंसेकरक, आसी, चार क्वेश्चन है, जिसमें सिर्फ दो को करना है, चार नमबर आपका पक्का है, हम पूरे क्वेश्चन को बताया हैं, इसके आंसर के साथ, आप लिक दे देंगे आपको, तो यहाँ पे नौवा क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, जो कि अब नौ नमबर का हो गया है, वो है निबंध, ठीक है, तो यहाँ पे निबंध दिया हुआ है, कम्प्यूटर सिच्छा, पर्यावरान पर दूसर, यहाँ पे चार है, इसमें से अगर आप लोग दो तयार कर लिए, तो बिल्कुल पक्का है, पहला बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ पे पर पर्यावरान पर दूसर, ठीक है, हर साल आता है, यह दूसरा है, बिग्यान वर्दान या अभी साब या बिग्यान का च हमने आप सबीको बताया, यह पूड़े पर में आने वाले टापिक सभीको तैयार आप लोग पूरे को ताइर कर लिए, क्योंकि यह पर्माप सभीको पूरा बता है, यह बिल्कुल आप इसियल पर हैnd झूट के दوारा छारी किया गया पर हैं, तो अगर आप लोग इस पू पूरा नंबर आएगा अगर आप लोग इसको तयार कर लिए तो फिकर तो आप लोग जल्दी से इस पूरे को तयार कर लिए पेपर को बहुत इंपोर्टेंट है और आप लोगों को अगर ऐसी और भी पेपर चाहिए 2030 बोड की तो आप लोग जरूर कमेंट किजिए किसी भी सब्सक्राइब करा देंगे ठीक है और इस वीडियो को आप लोग अपने सभी दोस्तों में देखे जरूर सेर किजिए क्योंकि हम आप सभी लोगों के लिए इतना मेहनत कर होते हैं तो आज की इस वीडियो में इतना ही आपको वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइप कर देंगे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बिल्कुल न भूले कमेंट करना बिल्कुल न भूले थैंक्स आल्दावेरी वेस्ट झाल बाग्ट